नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम RTI act 2005 के तहत किस प्रकार हम लोग धारा 18 के तहत शिकायत बाद में दोषी पदाधिकारियों पर FIR दर्ज करवाने का निर्देश प्राप्त करने हेतु सूचना आयोग मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष एक शिकायत वाद दायर कर सकते हैं। चलिए जानें आज हम लोग किस प्रकार सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष शिकायत बाद में अपना पक्ष रखते हुए प्रतिवेदन, आवेदन, शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें, जिससे भ्रष्टाचार को उजागर करने में RTI के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे तथे तथा अपने शिकायत को अच्छी तरह सुसंगत ढंग से लिखकर आयोग में अपना पक्ष रखकर दोषी पर FIR दर्ज करवा सकेंगे। इसे इतना शेयर करेंगे कि हर किसी भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए यहाँ देखेंगे अपने अपने राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त को संबोधित करते हुए एक शिकायतवाद इस प्रकार लिख सकते हैं। अपना विषय में लिख देंगे। मैंने इस संबंध में एक द्वितीय अपील भी किया था जिसमें सुनवाई भी हुई थी। उसमें दोषी लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ प्रथम अपीलीय प्राधिकार सह पुलिस अधीक्षक को भी निर्देश प्राप्त था कि दोषी पर कार्रवाई की जाए, लेकिन सब पुलिस पदाधिकारी आपस में मिले ही रहते हैं, आप लोग अच्छी तरह जानते ही होंगे, इसलिए एक दूसरे को यहाँ बचाने का काम किया और मैं इसलिए सूचना आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष पुनः शिकायतवाद दायर कर रहा हूँ। यह मैंने एस आई सी वाद संख्या इतना कि दिनांक बाईस दस इक्कीस के आदेश की अवहेलना करने के कारण सही वांछित सूचना नहीं देने के कारण झूठी प्रदान करने पर धारा 18 1 के तहत शिकायतवाद में दोषी पर FIR दर्ज करवाने का निर्देश देने के संबंध में यह आयोग के समक्ष प्रतिवेदन दे रहा हूँ। मैं अपना नाम पूरा पता लिखा हूँ। बनाम में जो भी दोषी लोक सूचना पदाधिकारी हैं उनका नाम और पता है। महाशय, मैंने उपरोक्त कार्यालय में RTI act 2005 के तहत प्रपत्र को द्वारा दिनांक तेरह दस उन्नीस को एक आवेदन दिया था। मैंने आयोग में द्वितीय अपील भी किया था, जिसके बाद संख्या इतना में मुख्य सूचना आयुक्त द्वारा दिनांक बाईस दस इक्कीस में आदेश पारित हुआ, जो मुझे ज्ञापांक कितना दिनांक कितना से प्राप्त हुआ है। इस संबंध में मैं निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला, मैंने इस संबंध में दिनांक बाईस बारह दो हज़ार इक्कीस को शिकायतवाद दायर किया था, जिसमें कुछ कमी के कारण मेरे शिकायतवाद को वापस कर दिया गया एवं पुनः तीस दिनों के अंदर त्रुटियों का निराकरण कर पुनः दायर करने का निर्देश पत्रांक इतना दिनांक इतना से प्राप्त हुआ, जिसका डायरी संख्या इतना है। दूसरा, लोक सूचना पदाधिकारियों द्वारा वर्षों विलंब के बाद भी मुझे आयोग के आदेश के बावजूद सही वांछित सूचनाएँ नहीं दिया गया, न ही प्रथम अपीलीय प्राधिकार सह पुलिस अधीक्षक द्वारा विलंब के लिए दोषी के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई ससमय की गई। अगला पॉइंट मैंने बनाया है, तीसरा, लोक सूचना पदाधिकारी नाम दे देंगे द्वारा सूचना आयोग के आदेश के बावजूद सही वांछित सूचना प्रदान न कर पुनः ज्ञापांक इतना इतना से जिस भी रिपोर्ट की उसने सूचना दी, मुझे मैंने दूसरे थाने से रिपोर्ट मांगी थी, यहाँ तक कि जिला भी दूसरा, तो वह दूसरे ज़िले और दूसरे थाने से संबंधित रिपोर्ट भ्रमित करने के लिए भेज दी गई है, जो कि आश्चर्यजनक है कि एक थाने में दूसरे थाने, यहाँ तक कि दूसरे ज़िले के रिपोर्ट कैसे आ गया था और उसे मुझे जानबूझकर भ्रमित करने के लिए, आयोग को गुमराह करने के लिए भेज दी गई थी। ऐसी स्थिति में दोषियों पर धारा बीस एक के तहत पच्चीस हज़ार रुपये आर्थिक दंड लगाया जाए। चौथा, आयोग के आदेश का अवहेलना करने एवं ससमय ठीक से काम न कर वरिष्ठ पदाधिकारियों को झूठा रिपोर्ट करने वो जनता को प्रताड़ित कर परेशान करने के कारण दोषियों पर धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई के लिए सिफारिश करते हुए दोषियों पर सुसंगत धाराओं में FIR दर्ज भी करवाने का निर्देश देने की कृपा की जाए एवं मुझ दिव्यांग को भी आर्थिक मानसिक क्षति के लिए धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। इस प्रकार मैंने आयोग में यह शिकायतवाद दायर पुनः कर रहा हूँ। नोट में चूँकि यह थाने से संबंधित मामला था, गंभीर मामला था, इसलिए जीवन एवं स्वतंत्रता से संबंधित होने के कारण शीघ्र सुनवाई करते हुए मुझे सुनवाई के लिए अढ़ाई बजे अपराह्न का समय रखने की कृपा की जाए। यह मैंने अपने स्वेच्छा से अपनी सुनवाई में उपस्थित होने के लिए मुझे सेकेंड सिटिंग में आसान होता है, इसलिए मैंने यह अपने ओर से आयोग को आग्रह किया है। अपना नाम पूरा पता लिखेंगे, जो भी आयोग को देंगे वह अनुलग्नक में एक सूची इस प्रकार बना लेंगे और कुल पेज अवश्य लिख देंगे, क्योंकि कभी-कभी आयोग के कुछ कर्मी के कारण भी कुछ आवेदन के कुछ पन्ने इधर-उधर हो जाते हैं, जिससे आवेदक को, शिकायतकर्ता को, अपीलकर्ता को भारी समय की बर्बादी करना पड़ता है, जिसके कारण समय भी नष्ट हुआ और हमारा आर्थिक स्थिति, रुपया पास पैसा भी अनावश्यक रूप से खर्च हो जाया करता है। इसलिए आप लोग सतर्क होकर, सजग होकर पूरी अच्छी तरह आवेदन को लिखें, साफ साफ लिखें या टंकक करा लें, टाइप करा लें और उसके बाद सीधे सूचना आयोग में जमा करा सकते हैं या रजिस्टर डाक से भी भेज सकते हैं। जय हिंद।